हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam Helper में। तो दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं EMRS की जो रिक्रूटमेंट निकली हुई थी 2023 में, उस पर जो हाईकोर्ट का स्टे लग गया था उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। साथ ही साथ एक विंडो की जो अपडेट आई थी कि इस तारीख से आपके फॉर्म जो है करेक्शन होना स्टार्ट हो जाएंगे, तो उसके बारे में भी अपडेट बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि अब क्या सिचुएशन रहने वाली है एग्जाम की। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए EMRS की किसी भी अपडेट के लिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर EMRS exam 2023, जैसा कि आपको मालूम है दो तरीके के एग्जाम हो रहे थे, एक टीचिंग पोस्ट का, एक नॉन टीचिंग पोस्ट का, जिसके तहत आपके जेएसए का, अकाउंटेंट का, लैब अटेंडेंट का, हॉस्टल वार्डन का और टीचर का, इतनी सारी पोस्ट पर आपका एग्ज़ाम हो रहा था। फ़िलहाल अभी एक दस दिन पहले एक स्टे आता है हाई कोर्ट का, ये आता है आपका उत्तराखंड हाई कोर्ट से, ठीक है, यूके हाई कोर्ट से आपका एक ऑर्डर आता है, स्टे ऑर्डर, जिसमें स्टे लगा दिया जाता है, जहाँ पर उत्तराखंड के एक डिस्ट्रिक्ट है कालसी करके, कलाली या कालसी करके है, वहाँ के जो टीचर है वो यहाँ पर आपत्ति जताते हैं कि ये जो वैकेंसी आपकी स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू आती है, ठीक है, जो ट्राइबल मिनिस्ट्री होता है उसके थ्रू, तो सेंट्रल गवर्नमेंट इस पर भर्ती नहीं कर सकती है। इस तरीके का स्टेटमेंट आता है और हाई कोर्ट में ये केस चलाता है, हाई टू हाई कोर्ट इस पर स्टे लगा देता है। वो कॉपी भी मैंने आपको वीडियो के थ्रू दिखाई थी और उसमें एक डेट जारी की गई थी कि अगली जो सुनवाई होगी वो 17 अक्टूबर 2023 में होने वाली है। तो दोस्तों, क्या सच में आपका एग्ज़ाम टल गया है, इसके ऊपर बात करेंगे। साथ ही साथ नो करेक्शन विंडो, इस पर भी बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं, आपके काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि क्या ये जेएसए पे भी लागू होगा, क्या ये अकाउंटेंट पे भी लागू होगा, क्या जो हॉस्टल वार्डन की पोस्ट निकली है, क्या ये जो ये जो स्टे लगाई है इस पर भी लागू होगा, क्योंकि ये टीचर से रिलेटेड था रिलेटेड था। तो यहाँ पर बता दूँ, जब मैंने आपको नोटिफिकेशन पढ़ाया तो उसमें साफ साफ लिखा था teaching and non teaching post, तो ये दोनों के ऊपर स्टे लगाया गया है। और देखिए, एग्ज़ाम सच में टल गया। अब इस बात की पुष्टि इस चीज़ से मतलब थोड़ी थोड़ी सच होने लगी है कि एग्ज़ाम टल गया है, अभी पोस्टपोन नहीं हुआ, टल गया है, ठीक है। इसकी पुष्टि इसलिए हो रही है क्योंकि नो करेक्शन विंडो, इसके पहले देखिए ये जो हफ्ता चल रहा है सैटरडे, आज आज आप वीडियो देख रहे हो, यानी कि ये हफ्ता सोमवार से लेकर सैटरडे हो चुका है। और ये जो करेक्शन की अपडेट आई थी ये इससे पहले हफ्ते में आई थी, यानी कि ये आई थी शुक्रवार या शनिवार को, जो लास्ट हफ्ता इससे था, उसमें बोला गया था कि आपकी जो करेक्शन विंडो है वो नेक्स्ट वीक में आपके ओपन की जाएगी, ठीक है, नेक्स्ट वीक। और अभी भी देखिए आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा, ठीक है, अभी भी ये बोल रहा है कि नेक्स्ट वीक में आपकी शो होगी, तो अभी भी कोई अपडेट नहीं दी। अब मतलब नेक्स्ट वीक का मतलब तो एक अगले वीक होता है ना, तो अब सैटरडे चला गया आज का, है ना, आज छब्बीस तारीख हो रही है, छब्बीस अगस्त, तो अब कब अपडेट देंगे, संडे को देंगे क्या? तो इसका मतलब कहीं ना कहीं जो ये हाई कोर्ट का स्टे लगा हुआ है उसका जो असर है वो इस पर देखने को मिल रहा है। तो अब देखना होगा कि अब इस पर ये करेक्शन विंडो आती है क्या, नई अपडेट आती है, क्योंकि वेबसाइट पर अभी भी किसी भी तरीके की कोई अपडेट देखने को नहीं मिली है।
तो एग्ज़ाम टला है या नहीं टला ये कंफर्म तभी होगा जब वेबसाइट पर अपडेट आई। और ये वाली जो अपडेट थी ये भी ये लोग नहीं दे रहे हैं, यानी कि कहीं ना कहीं ये ये भी हम इस उस ओर जा रहे हैं कि ये एग्ज़ाम आपका टल सकता है, अभी कैंसिल नहीं हुआ, टल सकता है। कब तक टल सकता है? सत्रह अक्टूबर तक, जहाँ तक है सत्रह अक्टूबर तक ये अभी फ़िलहाल के लिए टलेगा, बाद में इस पर निर्णय आएगा कि ये एग्ज़ाम कैंसिल होता है नहीं आता है। अब बात निकल कर आती है तो भैया फिर पढ़ें या नहीं पढ़ें, क्यों हम टाइम वेस्ट करें कि जब एग्ज़ाम ही कैंसिल हो जाएगा तो हम किस लिए पढ़ें। तो आपको एक चीज़ बताता हूँ, देखिए पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है। देखिए आपके और भी एग्ज़ाम होते हैं, एसएससी होता है, बैंक होता है, ठीक है, रेलवे होता है, या कोई भी स्टेट एग्ज़ाम होता है, ठीक है, या कोई भी स्टेट एग्ज़ाम होता है, उसमें आपके चार टॉपिक तो मस्ट रहते हैं। पहला मैथ्स, ठीक है, दूसरा आपका रीजनिंग आएगी उसमें, ठीक है, तीसरा आपका इंग्लिश आएगी उसमें, चौथा आपका जीके, जीएस और करंट अफेयर आएगा। ये चार टॉपिक तो मस्ट रहते हैं कि ये ये टॉपिक हर एग्ज़ाम में आप कोई सा भी एग्ज़ाम उठा के दे लो, ये चार टॉपिक तो मिलेंगे। अब अगर इनकी बात करें तो किसी किसी में यहाँ पर आपको हिंदी देखने को मिलेगी और किसी किसी में आपको कंप्यूटर भी देखने को मिलेगा। और अब कंप्यूटर का तो ऐसा है कि अब सभी एग्ज़ाम में कंप्यूटर आपको दस, पाँच, दस नंबर, बीस नंबर, पंद्रह नंबर का देखने को मिलता है, तो केवल हिंदी ही एक्स्ट्रा बच रही है। तो आप अगर इसे भी इसे छोड़ दें तो ये पांच टॉपिक की तो आपको, अगर आप कोई भी एग्ज़ाम देते हो तो यहाँ पर प्रिपरेशन तो वैसे भी करना है। अगर आपने फॉर्म भरा है गवर्नमेंट जॉब के लिए तो आपको तैयारी तो करनी पड़ेगी ना, ये थोड़ी ना कि ये एग्ज़ाम कैंसिल हो गया तो तैयारी बंद कर दोगे। तो आप केवल सिलेबस पर फोकस कीजिए, जो मैथ्स का सिलेबस रहता है, मैंने एक मैथ्स के पूरे डिटेल, पूरे syllabus best teacher best content free का पूरा बता रखा है। और इससे पहले मैथ्स के कौन कौन से टॉपिक हैं जो आपको इसके अकॉर्डिंग पढ़ने हैं और कौन कौन से ऐसे टॉपिक हैं जो आपको पूरे ओवरऑल पढ़ने हैं, एक्स्ट्रा टॉपिक जो होते हैं वो भी वीडियो बना दी। और बाकी के जो टॉपिक्स की वीडियो मैं आज अभी मैं घर आया हूँ तो तभी बोर्ड पे, और मैं आपको डेली इस ये कल मैं लगभग सभी आपके जो टॉपिक्स बचे हुए हैं जीके वगैरह कंप्यूटर वगैरह कहाँ से पढ़ें क्या पढ़ें पूरा अपडेट दे दूंगा, कौन कौन से टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है वो आपको पढ़ने चाहिए, ठीक है, तो उसको देख लेना। तो मैं फिर कह रहा हूँ कि ये ये पांच टॉपिक तो आपको पढ़ना ही है। आप आप अगर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो ये पांच टॉपिक से तो होकर आपको गुजरना ही पड़ेगा। आप कोई सा भी एग्जाम दे लो ऑल ओवर इंडिया में, तो पढ़िए ना। इन आप यही मान के चलिए, चलो ये कैंसिल हो जाएगी, मान के चलिए कैंसिल हो जाती है, तो नेक्स्ट एग्जाम होगा एसएससी का होगा, कोई आपका एग्जाम रेलवे का होगा, बैंक का होगा, वहाँ तो काम आएगी ना। अब ये तो नहीं कि यहाँ पढ़ा है वो उसमें काम नहीं आएगा, सिलेबस सबका सेम है, सबका काम आएगा, तो पढ़िए, ठीक है। ये मैं सोचिए कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया मैं नहीं पढ़ रहा, मैंने तो बस इसी का फॉर्म भरा तो इसी में लग जाती तो ठीक है, ऐसा थोड़ी ना होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है, ध्यान इस पर ध्यान मत दीजिए, आपको क्या करना है, पढ़ना है। एग्ज़ाम जब होगा, जो होना होगा हो जाएगा एग्ज़ाम का, आगे और भी एग्ज़ाम आएंगे, मैं अपडेट देते रहूँगा। और जैसे ही इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट आई करेक्शन विंडो के रिगार्डिंग या जो स्टे लगा हुआ है उसके रिगार्डिंग, तो मैं आपको तुरंत अपडेट दे दूंगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। और भी इसी कोई भी डाउट है आपका तो नीचे कमेंट सेक्शन में करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।